एक ऐसी घाटी जहाँ जाने पर वेक्ति और व्यस्तू गायब हो जाते हैं। दुनिया के कई इस्थान ऐसे हैं जो रहसे से भरे हुए हैं। आज हम आपको ले जा रहे हैं शांगरी लाग घाटी या दुनिया के सबसे रहस्मई इस्थान के रूप में जाना जाता है वैसे भी मारी धरती अजब गजब चीजों से भरी हुई है कहीं गुर्तावर्शन कम हैं कहीं विशेले जानवर हैं कहीं ऐसी घाटियां हैं जो आज भी इतने रहस्मेटे हुए हैं कि अब तक लोग उसे सुल्धा नहीं पाए हैं ऐसा कहा जाता है कि जगा चौथे आयाम फूर्थ डाइमेंशन में हैं आम तोर पर हमारे दुनिया लंबाई चौड़ाई और उचाई इन्ही तीनों आयामों के वज़े से असानी से दिखाई देती है प्रसीद दिवेगान एक स्टीपन हॉकिंग ने आयामों के संक्या 11 तक बताई है चिबबत की ए घाटी शांगरीला के बारे में बताया जाता है कि युच्चुंग नाम के एक लामा ने उन्हें बताया कि शांगरीला घाटी में काल का प्रभाव बहुत कम है जेम्स हिल्टन के नाविल दा लास्ट होरिजिन में भी इस घाटी का वर्णन है वहीं परमहंस योगनंद में भी किताब आटोग्राफिम आफ योगी में इस घाटी का जिक्र किया है उन्हें इसे महावतार बाबाजी की स्थाई स्थान के रूप में प्रदर्शित किया है साहित अकादमी पुरुसकार प्राप डॉक्र गोपिनाद का विराज ने भी इस पुस्तक में इस घाटी का जिक्र किया है ऐसा माना जाता है कि रूनाचल प्रदेश और तिबद के बीच में घाटी स्थित है इस घाटी का नाम शांग्री लाघाटी है और से सिधाश्रम भी कहा जाता है किताबों में ऐसा जिक्र मिलता है कि इस घाटी में समय का कोई प्रभाव नहीं है ऐसा भी वंडर न है कि हाँ जाने पर वेक्टी का आयू रुक जाती है ऐसे कई रहसे हैं जो अपने आप में शांग्री लाघाटी समेटे हुए कहानिया बहुत सारी हैं जो लोग के दुन्तियों के माध्यम से बताते हैं अगर आपको मारा वीडियो अच्छा लगत फेजबू पेज़ पर लाइक करें और यूच्यूब पर सब्सक्राइब करें असरदार भी खबर भी दरोकार भी ललूराम.ड़ कॉम सच कहेंगे ललूराम जो कहीं नहीं वो यहां है जो सहीं हैं वो यहां है जो देश दुनिया में हैं वो यहां है एक इसपष्ट सोच यहां है हर परिवर्तन की खबर यहां है हर लोगों की बलंद आवाज यहां है राजनिती खेल फिल्म उद्योग विग्यान की हर बात यहां है हर अधिकारों की बात यहां है अन्याए के खिलाब संघर्ष यहां है हर करतवियों की बात यहां है यहां है ललूराम.डाट कॉम सच कहेंगे ललूराम